Acne, scars.
क्या मुझे सुन पा रहे हैं? देखिए कौन कौन आया है अभी। पिंकी, अक्षय प्रताप, मौली अग्रवाल, तुहिन, शुभांगी मिश्रा, आयुष, अनस अली, म्याओ म्याओ, Shubhangi. Okay, amazing amazing. Okay, Ajit, Alpha, that's really amazing. हाँ, What's up A2 के लॉयंस, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? देखो, जब तक तुम बोलोगे नहीं मजा नहीं आएगा, जब तक तुम चैट सेक्शन में लिखोगे नहीं A2 के लॉयंस, जोश is high. मैं आपके सब सवालों के जवाब दूंगा और don't worry, मैं आपके सारे सवालों के जवाब दूंगा, आप चिंता मत करो। बट uh, मुझे एक बार बताओ कि is everything fine? क्या A2 के लॉयंस अभी सब कुछ देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? ओके, चैट्स खोलते हैं तुम्हारे। आज मेरे पास आपको बताने और समझाने और दिखाने के लिए बहुत कुछ है। ओके, तो सबसे पहले तो आज का ये जो मेरा सेशन है बहुत ही स्पेशल सेशन है। सो, हमेशा की तरह मैं बटन दबा रहा हूँ और अब मैं आप पे छोड़ रहा हूँ कि आपको क्या करना है। सो, सबसे पहले तो आपकी चैट्स खोलते हैं और आज के सेशन को प्लीज़ आप मेरे साथ अच्छे से जिएगा। नहीं, you have to live the session with me, समझ रहे हो? आपको मेरे साथ आज के सेशन को जीना है, ठीक है, सिर्फ देखना नहीं है। तो आज के सेशन में आप लोगों का स्वागत है A2 family, A2 के लॉयंस। ओके, थोड़े हाथ कांप रहे क्योंकि इतना आसान नहीं होता है, you know. अभी मैं जब ये थंबनेल लगाया तो काफ़ी काफ़ी रिएक्शंस देखने को मिले और uh, मतलब फैमिली से भी लोग पूछ रहे हैं क्या चल रहा है, मतलब तेरे तो अभी बाल भी काले हैं <laughs> रिटायरमेंट <laughs> वो क्या होता है, you know, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें थी। मतलब तेरे तो बाल भी काले हैं, सफ़ेद हुए नहीं है, रिटायरमेंट <laughs> मतलब ये क्या होता है। एक कोलीग ने मुझे मैसेज किया, नहीं वो सेइंग कि आ, सर जी रिटायरमेंट सब ठीक तो है, तो मैंने उसको रिप्लाई किया, फिर मैंने कहा रिटायरमेंट का मतलब ये तो नहीं होता कि कुछ ख़राब चल रहा है। <laughs> सो रिटायरमेंट का मतलब तो ये होता है कि खुशी का पल आने वाला है, जब आप माइंड से फ्री होने वाले हो, अच्छा महसूस होता है, तभी इतना बड़ा डिसीजन लिया जाता है। बट ये आसान नहीं है मेरे लिए और इतना अच्छा महसूस नहीं हो रहा। बट उसके पीछे का रीज़न क्या है, लॉजिक क्या है, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन काफ़ी अच्छे आ, आ, मतलब जो रिएक्शंस हैं, तो मैं आपको आपके साथ कुछ रिएक्शन शेयर करना चाहता हूँ। एक्चुअली सुबह सुबह ये आई थिंक सुबह नहीं, इवनिंग में मैंने ये पोस्ट डाला था और and I was so emotional emotional at that time कि मैंने जब वो कमेंट्स पढ़े and that that blows me up. बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे। अच्छा समबडी से अच्छा चलो, तो सबसे पहले तो आज के सेशन को शुरू करते हैं। अगर पहले ही ऐसा हो गया तो काम कैसे चलेगा, क्योंकि मुझे बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को बतानी है और स्पेशली रिटायरमेंट की बात कर रहा हूँ तो क्या है, क्यों है, कैसे है। और स्पेशली जब रिटायरमेंट की बात हो रही है तो मैंने साथ में एक और चीज़ लिखी थी कि आप लोग के लिए एक, एक सरप्राइजिंग बहुत बड़ा Gift है, क्योंकि मैंने लाइफ में ऐसा कभी अचीव नहीं किया और अब मैं करने वाला हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग उस चीज़ को बड़े ध्यान से देखें। चलो, तो सबसे पहले तो आज आ, एक कुछ चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। जब मैंने इवनिंग में आ, एक पोस्ट डाला था, ये वाला, सो इवनिंग पे मैंने ये पोस्ट डाला था रिटायरमेंट के समय A2 Sir का आखिरी Gift, और उस पर मुझे मेरे फैमिली मेम्बर्स ने बताया कि एक बार जाके तुम उसके कमेंट पढ़ो। तो मुझे, मैं घबरा गया, मैंने कहा यार मतलब क्या कुछ गड़बड़ तो नहीं है। देन uh, उन्होंने कहा कि एक बार पढ़ो तो सही तुम। तो फिर मैंने उसको खोला, तो अभी उसके जो कमेंट्स हैं मैं आप लोगों के सामने पढ़ना चाहता हूँ। जैसे पहला कमेंट है uh, अरशाद अरशाद का कमेंट है, sir it's not your time to retirement. मतलब उन्हें वॉल्टर लुइस सर का एग्जाम्पल दिया। सो, उन्होंने कहा कि ये कोई टाइम नहीं है रिटायरमेंट का। So sir is still teaching, don't leave us. मैं कहीं जा नहीं रहा हूँ बाय द वे, लेकिन कुछ एक कमेंट जैसे कि ये वाला कमेंट है, explore Islamabad, I am a search scholar from Pakistan and from the time I am seeing Vedantu is now at this stage because of Arvind Arora. मतलब ऐसे जब कमेंट्स आते हैं तो हाथ और कांपने लगते हैं कि मैं सही कर रहा हूँ या गलत, बट मैं क्यों कर रहा हूँ उसके पीछे का रीज़न आपको बताऊंगा। Okay sir please don't retire, Parakshi Patil ने लिखा उसके, what happen to you sir, please don't retire, you can't do that sir, best chemistry teacher, backbone of Vedantu, please don't, okay sir don't take retirement. बहुत सारे कमेंट थे और uh, उनको पढ़ने के बाद मुझे थोड़ी सी मतलब ज़्यादा खुशी हुई, बट थोड़ी सी घबराहट भी हुई कि मैं क्या कर रहा हूँ। बट कभी कभी कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता और मैंने कुछ डिसाइड किया और मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी फैमिली के साथ वो सारी चीज़ें शेयर करूं। By the way thank you so much जो आप लोग इतना प्यार देते हैं, जैसे अदिति झा ने लिखा है please sir don't go, don't take retirement, how will we prepare chemistry with you sir. तो अभी थाम्बा, दिल पे हाथ रख के तसल्ली से बैठो, मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, सो आप चिंता मत करो, आप ध्यान से सुनना उसे। और बहुत सारे कमेंट हैं, thank you so much, thank you so much for, मतलब मैंने कभी इमेजिन नहीं किया था कि जब मैं यूट्यूब पे आया था, यूट्यूब की जर्नी मैंने शुरू की थी, तो मुझे इतना प्यार मिलेगा और मैं यहाँ तक पहुँच जाऊँगा, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। और uh, मैं यूट्यूब नहीं छोड़ रहा हूँ, मैं यूट्यूब पे हूँ, था, हूँ और हमेशा ही रहूँगा। uh, पर मैं क्या चीज़ छोड़ने वाला हूँ और कब छोड़ने वाला हूँ और uh, इसमें क्या स्पेशल है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों से आज शेयर करना चाहता हूँ, because uh, मेरी सबसे पहली फैमिली आप ही हो, तो मैं चाहता हूँ कि मैं आप लोगों से शेयर करूँ वो सारी चीज़ें और आप लोग भी मेरा साथ देना, क्योंकि मैं ऐसा मानता हूँ कि अब जो मैं करने जा रहा हूँ वो शायद हिस्ट्री क्रिएट कर देगा, वो बहुत बहुत सारे बच्चों के लिए वो रास्ते खोल देगा तो शायद अभी तक खुले नहीं हैं। और पता है बड़ी चीज़ पाने के लिए सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ता है। सो, बस उसी के लिए मैं आज का ये सेशन आप लोगों को डेडिकेट करता हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ एक एक करके सारी चीज़ें कि ये सब क्या है, क्यों है, कैसे है। समय आ गया रिटायरमेंट का, है ना। It's not a easy decision और uh, इतनी कम एज में मतलब मैंने आज बहुत सारे मैसेजेस रिसीव किए uh, बहुत सारे टीचर्स से जो अभी भी मुझसे बड़े हैं, टचवुड, uh, उन्होंने मुझे मैसेज करके बोला कि तू बहुत छोटा है, अभी कहाँ जा रहा है, मतलब ऐसा क्या तुझे संन्यास लेने को पड़ा हुआ है। सो, मैं उसके पीछे का रीज़न आपको बताने जा रहा हूँ आज के सेशन में, तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। चलो तो आज की जर्नी को शुरू करते हैं। संन्यास लेने का समय है, कब है, क्यों है, कहाँ है, क्या करने वाला हूँ मैं, और आप लोगों के लिए जैसे कि लास्ट में लिखा भी है, A2 Sir की तरफ से आप लोगों का आखिरी Gift है मेरी तरफ से। मैं बहुत दिनों से कुछ चीज़ों के ऊपर काम कर रहा था, बस अभी उसी के बारे में, उसी उन्हीं सब चीज़ों को मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से आज मेरी यूट्यूब की जर्नी भी शेयर करना चाहता हूँ। ये बात है जब मैं सूरत में था, 2014-15 की बात होगी, 2014-15 की। सो इनिशियली तो मैंने कुछ भी नहीं किया था, लेकिन जब मैंने रामानुजन को पढ़ा तो मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ था उनसे, और उनको देख के मैंने वीडियो बनाई थी। और आप बिलीव करेंगे कि मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाने या पैसा कमाने, उस टाइम पे यूट्यूब का इतना क्रेज़ नहीं था एजुकेशन इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, बाकी चीज़ों के लिए थोड़ा बहुत था लेकिन एजुकेशन इंडस्ट्री के लिए नहीं था। तो तब क्या हुआ, जब रामानुजन को मैंने पढ़ा, उनकी उनकी जीवनी पढ़ी, उनके स्क्वायर, ये जो स्क्वायर था, बर्थडे स्क्वायर बोलते हैं जिसको, वो पढ़ा, उसके कुछ हैक्स निकाले, तो मुझे लगा यार मैं इसको कैसे शेयर करूं, इसको ज़िंदा कैसे रखूं। कुछ हैक्स निकाले थे, कुछ कुछ चीज़ मुझे मिल गई थी उस टाइम पे, बहुत ज़्यादा पढ़ रहा था उनको। तो मैंने पाँच सौ रुपये का एक छोटा सा ये बोर्ड खरीदा था मुझे मतलब टांगने के लिए भी जगह नहीं थी, तो नीचे टेबल था एक छोटा सा, उसके ऊपर ही बोर्ड रख लिया। और फिर मैंने उसके ऊपर, क्योंकि कुछ चीज़ें मैंने बनाई थी, तो एक वीडियो बनाया मैंने। यहाँ से मेरी यूट्यूब की जर्नी शुरू हुई है और ये चैनल भी एक्चुअली वहीं से शुरू हुआ। बहुत सारे लोग यूट्यूब पे आना चाहते हैं आज, क्योंकि यूट्यूब पे फेम है, पैसा है। उस टाइम उस टाइम पे एजुकेशन इंडस्ट्री के लिए कोई फेम या पैसा नहीं था। मैं सिर्फ इस याद को ताज़ा रखना चाहता था, मतलब मैं भूल जाऊं, मैं आज भूल गया हूं कि वो स्क्वायर मैट्रिक्स क्या थी, लेकिन उस वक्त मुझे याद थी। मुझे लगा कि इस, इस इसको अगर मैं ज़िंदा रख सकूं तो शायद वो यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म होगा जो ताउम्र इस चीज़ को ज़िंदा रखेगा। और मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था, ये वो वीडियो है और आज मैं आप लोगों से इसको शेयर भी करना चाहता हूँ।
ये वो वीडियो है और आज मैं आप लोगों से इसको शेयर भी करना चाहता हूँ। Hello everyone, this is Arvind Arora again, and thank you so much for your immense response and positive response over my first, uh, my last, uh, my first video, uh,
अच्छा, आवाज़ थोड़ी क्लियर नहीं क्योंकि दो या तीन वीडियोस चल रही हैं। ओके, सो ये वीडियो आप देख सकते हो कि कैमरा जो कैमरा एक्चुअली कैमरा था ही नहीं, मोबाइल शेक कर रहा है, मोबाइल को रखने के लिए भी कोई जगह नहीं थी, तो सामने एक पर्सन है जो कि मोबाइल को पकड़े हुए है, उससे कैमरा हिल रहा है। मैंने एक छोटा सा बोर्ड लगा रखा है, वाइट बोर्ड, पाँच सौ रुपये का ये बोर्ड था, वो भी <laughs> ख़रीदा मैंने, उसको टांगा भी नहीं। और ये मेरा you know one of the first videos में से एक है। इस तरह से मैं अपनी यूट्यूब की जर्नी मैंने शुरू की थी। ये था वो पहला पहले उन पहले वीडियोस में से एक जहाँ से मैंने अपनी यूट्यूब की जर्नी स्टार्ट की थी। अब यहाँ से आपके जो arvind arora sir हैं, जिनको आप A2 Sir बोलते हो, उनकी जर्नी स्टार्ट हुई और ऐसे करके आ, अब मैं आप लोगों को आगे लेके चलता हूँ। सो, ये यूट्यूब का मेरा पहला आ, वीडियो था और काफ़ी लोग आ, ये वीडियो देखे हैं, है ना, बहुत लोगों ने देखा उसे, उस वीडियो को। पहले तो अंदाज़ा नहीं था, पहले मैंने ये सोचा था कि ठीक है यार, ये रामानुजन का जो स्क्वायर है वो ज़िंदा रह जाए और यूट्यूब उसका प्लेटफॉर्म है। तो वहाँ से मैंने अपनी जर्नी शुरू की। फिर उसके बाद मैंने केमिस्ट्री पर आया, केमिस्ट्री के लिए मैंने अपने घर पे ग्रीन बोर्ड लगाया और वहाँ से मैंने पढ़ाना शुरू किया। चौक और ग्रीन बोर्ड से पढ़ाता था मैं। और ये वीडियोस भी काफ़ी लोगों ने देखे और काफ़ी लोग you know appreciate करते हैं इन वीडियोस को। जैसे कि एक वीडियो मैं और आपको दिखाता हूँ। सो uh, ऐसी वीडियोस हैं बहुत सारे, जैसे कि ये वाला वीडियो, ये ग्रीन स्क्रीन पे बना हुआ है, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए थे। तो मैं वाइट बोर्ड से फिर मैं ग्रीन स्क्रीन ग्रीन बोर्ड वाले बोर्ड्स पर आया, जिसमें चौक से लिख के पढ़ाया करता था। और काफ़ी लोगों ने ये वीडियोस देखे हैं, आप लोगों को अंदाज़ा तो होगा ये सारे वीडियोस देखे हुए हैं आप लोगों ने। तो यहाँ से मेरी आ, आगे कंटिन्यू किया मैंने यूट्यूब की जर्नी को, है ना। और काफ़ी लोगों ने ये वीडियोस देखे हैं, देखे कि नहीं देखे हैं? देखे हैं, ओके। और इन पे तो बहुत अच्छे व्यूज़ हैं। तो मैं जब पीछे जाके पीछे मुड़ के देखता हूँ तो मुझे खुद को भी बहुत अच्छा लगता है कि ऑलमोस्ट अभी तक मैं तीन हज़ार चार हज़ार के करीब वीडियोस बना चुका हूँ और वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और फाइनली मैं वेदांतु फैमिली में आया, वेदांतु फैमिली से जुड़ा, यहाँ की टेक्नोलॉजी से जुड़ा और फिर फाइनली मैं स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ाना शुरू किया और आज बहुत सारे सेशंस आप मेरे वहाँ पर देखते हो। तो ये मेरी यूट्यूब की जर्नी है, धीरे धीरे करके मैं आगे बढ़ा। ओके, सो इसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो भी बनाया था, मैं चाहता हूँ कि आज वो वीडियो आप सब लोग देखें। ये वो वीडियो है, Okay, let's play this. Okay, one second, one second, one second, एक सेकेंड। <laughs> आज मैं थोड़ा सा काफ़ी आगे आ गए क्या अपन? ओके, प्ले तो किया था पर ये चल नहीं रहा है, नहीं? हम्म ये वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था थोड़े दिन पहले जब मेरे पाँच मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे हुए थे। मेरी जर्नी की वीडियो थी, किस तरह से मैंने वाइट बोर्ड से पढ़ाना शुरू किया, फिर ग्रीन बोर्ड से ये वीडियोस मैंने अपलोड करने शुरू किए यूट्यूब पे, और फाइनली धीरे धीरे करके किस तरह से दो मिलियन से पाँच मिलियन, अब तो छः मिलियन तक पहुंच चुके हैं। ये सारे वीडियोस आप लोगों ने अप्रिशिएट किए हैं, देखे हैं यूट्यूब पे। So thank you so much for giving us such a support, है ना। और thank you so much Vedantu family as well, क्योंकि आप लोग नहीं होते तो शायद मैं यहाँ तक नहीं पहुँचता। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों से पहले ही शेयर कर चुका हूँ, पर सवाल ये है कि रिटायरमेंट का क्या है, तो उसके बारे में अपन बात करते हैं। और उसके बाद आपके जो arvind arora sir थे, जो वेदांतु में पढ़ाते थे, फाइनली वो A2 motivation बन गए। A2 motivation का चैनल हमने खोला और उसके बाद five million, six million, golden play button, silver play button, और अभी तो सात प्ले बटन्स अभी तक आ चुकी हैं, है ना। ओके, सो ये मेरी छोटी सी जर्नी थी, आप लोग सभी इस जर्नी में मेरे साथ थे और मैं इस चीज़ को अप्रिशिएट करता हूँ। और फाइनली हमारी फैमिली ए टू फैमिली जो है बेसिकली वो यहाँ तक पहुँच चुकी है। सात सेवन प्ले बटन्स इंडिविजुअली शायद ही किसी के पास होंगे, और अभी सेवन्थ प्ले बटन रिसेंटली मैंने कल ही रिसीव किया है। तो ये पूरी जर्नी है मेरी यूट्यूब की, और मैं चाहता था कि इस दिन में, इस स्पेशल दिन में आप लोगों के साथ इसको शेयर करूं। टोटल अब मुझे बारह साल हो चुके हैं टीचिंग जर्नी को स्टार्ट किए। बारह साल कैसे हुए? दो हज़ार नौ में जब मैं पास आउट हुआ था, दो हज़ार नौ में जब मैंने इंजीनियरिंग कंप्लीट की थी, तब से मैं इस इंडस्ट्री में हूँ, एजुकेशन इंडस्ट्री में हूँ, और अब बारह साल मैंने इस इंडस्ट्री में निकाल लिए हैं और बहुत सारे ए टू के लॉयंस पैदा किए, बहुत सारे मिलियंस ऑफ स्टूडेंट्स, बहुत सारे लोग इंस्पायर हुए, पढ़े, है ना। और सब लोगों को, बहुत सारे बच्चों को जोड़ा, बहुत सारे बच्चे जानते हैं केमिस्ट्री के जो वीडियोस हैं मेरे, वो सिर्फ इंडिया में ही नहीं, पाकिस्तान में देखे जाते हैं, अरेबियन कंट्रीज़ में देखे जाते हैं। और इंडिया के जो बहुत सारे स्टूडेंट हैं, हमारे देश के बहुत सारे स्टूडेंट हैं, वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। Thank you so much for that. Okay, और uh, मैं इलेवंथ और ट्वेल्थ के बहुत सारे uh, बहुत सारे वीडियोस अभी तक मैं बना ही चुका हूँ। ऑलमोस्ट सारा सिलेबस मैं कवर कर चुका हूँ, पच्चीस सौ या तीन हज़ार से ज़्यादा वीडियोस अभी तक मैं बना चुका हूँ, और ये सब पॉसिबल हो पाया आप लोगों के प्यार की वजह से। और फाइनली मुझे लगता है कि अब मेरा लास्ट बैच मैं अनाउंस कर देता हूँ, रिटायरमेंट का प्लान मैं आपको बता देता हूँ। मेरा लास्ट, मेरा आखिरी केमिस्ट्री का जो बैच होगा वो 2022 का बैच होगा। सो, जो बच्चे अभी कह रहे हैं कि मैं कल ही जा रहा हूँ, तो मैं कल नहीं जा रहा हूँ। मैं 2021 का आपका बैच और 2022 का बैच, मैं वैसे 2021 की ही प्लान कर रहा था, 2021 की ही प्लान थी। तो अब मैं आप लोगों को मेरी जर्नी के बाद बता देता हूँ मेरा रिटायरमेंट प्लान क्या है, क्योंकि अब मैं आप लोगों से डिस्कस करता हूँ कि एक्चुअल चीज़ें क्या है। 2022 का बैच मेरे लिए आखिरी बैच होगा। 2021 के बच्चों को तो अभी हम लोग पढ़ा ही रहे हैं, आपके बोर्ड एग्जाम और नीट एग्जाम में arvind arora sir आपके साथ हैं। लेकिन 2022 मेरा आखिरी बैच होगा। क्यों? क्योंकि मैं एकदम से छोड़ के नहीं जा सकता हूँ, मेरे पास बहुत सारी सर्टन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो वेदांतु में मुझे निभानी है। लेकिन 2022 मतलब इस एक साल डेट, एक साल के अंदर मुझे क्या करना है, बहुत सारे केमिस्ट्री के टीचर्स पैदा करने हैं और जो भी हमारे 2022 के बच्चे हैं उनको नीट में और बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स दिलाने हैं। पर 2022 के बाद मैं नहीं पढ़ाऊंगा, 2022 के बाद मैं केमिस्ट्री से रिटायर हो जाऊंगा। और उसके पीछे का रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो रीज़न है एक ऐसा, एक ऐसा सपना देखा मैंने, मैं काफ़ी बार अपने इंटरव्यूज़ में भी बोला हूँ कि एक ऐसा सपना देखा है जिसमें मैं एक डेढ़ साल से काम कर रहा हूँ, और वो एक ऐसा सपना है और जो हकीकत में बदल गया तो शायद एजुकेशन इंडस्ट्री बदल जाएगी। बहुत सारे बच्चे जो हैं जो एजुकेशन को लेके परेशान रहते हैं, उनके पास, कई लोगों के पास कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए पैसे नहीं होते। मैंने ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं। जब हमने स्कॉलरशिप शुरू किया था तो इसी के बिहाफ पे शुरू किया था, और ए टू स्कॉलरशिप स्टार्ट करने के बाद बहुत सारे लोगों से जब गूगल फॉर्म भरवाते थे और पर्सनली जब मैं गूगल फॉर्म में पढ़ता था कि उन्हें ए टू स्कॉलरशिप की क्यों ज़रूरत है, तो इतने सारे बच्चे, इतने सारे बच्चे, अगर मैं आपको ए टू स्कॉलरशिप के डेटा बताऊं तो ऑलमोस्ट एक लाख से ज़्यादा फॉर्म आए थे हमारे पास। जब उनके पढ़ते हैं ना कि ए टू, ए टू स्कॉलरशिप उन्हें क्यों चाहिए, उनके रीजंस पढ़ के कभी कभार तो रोना आ जाता था। तो मुझे लगता था कि यार सौ बच्चों को देने से भी क्या होगा। मैंने ऐसा कमिट किया था कि मैं सौ बच्चों को स्कॉलरशिप दूंगा, तो उसको सौ बच्चों को देने से भी क्या होगा। तो मैं एक ऐसा प्लान था जिसमें मैं पिछले एक साल से काम कर रहा हूं, उसमें कुछ मॉडिफिकेशन मैंने और किए हैं और मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार किया जाए जिसमें जो बच्चे हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनके पेरेंट अफोर्ड नहीं कर सकते, उनको एक मौका दिया जाए। स्कॉलरशिप में भी ऐसा होता है, वो लिमिटेड होती है, लेकिन एक ऐसा मौका जनरेट कर दिया जाए, एक ऐसा माध्यम जनरेट कर दिया जाए, एक ऐसा मीडियम जनरेट कर दिया जाए जिससे अगर पूरे हिंदुस्तान में कोई भी बच्चा है जिसके पास पैसा नहीं है, किसी भी कोर्स को भरने का पैसा नहीं है, वो बजाय किसी से मांगने के वो उसे अर्न करे। एक ऐसा आइडिया के साथ मैं आ रहा हूं और पूरा प्लान मैं बना चुका हूं और अब बस सिर्फ फर्क सिर्फ इतना है कि अब उसका एग्जीक्यूशन में लेके आना है और उसके लिए मुझे ब्रेक चाहिए। मैं वेदांतु फैमिली को भी इतनी जल्दी नहीं छोड़ सकता हूं, तो इसलिए मैंने सोचा कि 2022 मेरा लास्ट बैच होगा, क्योंकि मुझे पूरा समय उस प्रोजेक्ट पे देना है, ताकि मैं चाह मैं ये चाहता हूं कि हिंदुस्तान का एक एक बच्चा जिसको पैसे की थोड़ी सी भी कमी है ना, और जो मांगने से इतराता है, कतराता है, आ, उसको थोड़ी शर्म महसूस होती है, वो अपनी एजुकेशन को अर्न कर सके। एक ऐसा प्रोजेक्ट मैं लेके आ रहा हूँ और उसके लिए मुझे आप लोगों का साथ चाहिए। कभी कभार बड़ी चीज़ को पाने के लिए छोटी चीज़ छोड़नी पड़ती है। मैं आज पब्लिकली अनाउंस कर रहा हूँ और ये दैट्स नॉट ईजी. आपने कभी किसी टीचर को रिटायरमेंट अनाउंस करते नहीं देखा होगा। मैं अपनी रिटायरमेंट अनाउंस कर रहा हूँ। मैं 2022 के बाद केमिस्ट्री नहीं पढ़ाऊंगा और 2022 तक ऑलमोस्ट अभी भी मैं 3000 से 3500 वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ। 3500 वीडियोस मेरे केमिस्ट्री के हैं। आप हर एक टॉपिक को देख सकते हो, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो मैंने शायद नहीं पढ़ाया हो। फिर भी अगर कुछ रह जाएगा तो रह गया होगा थोड़ा बहुत, तो मैं एक साल में इसको पूरा कर दूंगा। और अपनी कमिटमेंट को पूरा करने के बाद मैं एक ऐसे काम पर जा रहा हूं जो शायद थोड़ा सेक्रीफाइस मुझसे मांग रही है, पर वो सेक्रीफाइस अगर मैं दूंगा तो शायद मुझे लगता है कि <laughs> एजुकेशन इंडस्ट्री चेंज हो जाए। तो <laughs> ये रीज़न है। और जब मैं सोचता हूँ इसके बारे में तो मुझे अपने आप पे प्राउड फील होता है कि एक ऐसा आइडिया है जो मेरे दिमाग में आया है और शायद वो इम्प्लीमेंट हो गया तो हम बहुत आगे पहुंच जाएंगे, बहुत आगे, और किसी बच्चे को कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। चलो, तो फाइनली रिटायरमेंट का ये था <coughs> सॉरी, रिटायरमेंट का ये था। और इसलिए मैंने कहा था बहुत सारे बच्चे सुबह से मैसेज कर रहे हैं, बहुत सारे लोग सुबह से मैसेज कर रहे हैं कि अचानक से क्या हो गया, तो पर ये ज़रूरी भी है। और <clears throat> सुनता हूँ सबकी हूँ लेकिन करता अपने मन की हूँ। और फाइनली मैं ये डिसीजन ले रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस डिसीजन को सपोर्ट करो, आप इस डिसीजन में मेरा साथ दो, क्योंकि मैं ब्रेक लेने नहीं जा रहा हूँ। रिटायरमेंट का मतलब ये कतई नहीं है कि मुझे अब सोना है, ऐसा नहीं है। मेरे पास समय कम बचा हुआ है और <laughs> मेरे पास समय थोड़ा कम बचा हुआ है, इसलिए मुझे और करना बहुत कुछ है। तो <laughs> समय का तो पता नहीं कब निकल जाए, ये भी नहीं पता। पर मैंने सोचा अपने लिए कि मुझे 45 इयर्स के बाद एक्चुअल रिटायरमेंट लेनी है सारे काम से, तो मेरे पास सिर्फ अब मुश्किल से कोई 10-12 साल बचे हैं और उससे मुझे एक बहुत बड़ा काम करना है और वो काम मैं अपने बच्चों के लिए करना चाहता हूँ। चलो <clears throat> तो फाइनली ये रीज़न है। सो 2022 मेरा आखिरी साल होगा और उसके बाद मैं केमिस्ट्री नहीं पढ़ाऊँगा। और ऐसा नहीं कि मैं गायब हो जाऊँगा, मैं बहुत जल्द आपके सामने एक ऐसी चीज़ रखूँगा जिससे शायद आप हमेशा A2 Sir को याद करोगे कि उन्होंने ये बना के दिया। बस वही चाहता हूँ मैं, और कुछ नहीं, और आप लोगों का साथ चाहता हूँ। और मैंने आपको रीज़न बता दिया, रिटायरमेंट का रीज़न बता दिया, सब कुछ बता दिया, लेकिन आज मैं आप लोगों से एक ऐसी चीज़ शेयर करता हूँ। बहुत बार हम लोग है ना अंडर कवर होके काम करते हैं, टीचर्स भी होते हैं। जैसे आज मेरा एक ऐसा दिन है जो मैं सपना देखा करता था कि यार लाइफ में मेरा ऐसा दिन कोई आए, आज वो दिन आ गया। एक बहुत बड़ी चीज़ है जो मेरी लाइफ में होने जा रही है and we have worked really very hard for that, और वही Gift है आपके लिए आज। तो uh, बहुत कम लोगों को पता है अभी, और आई थिंक uh, बहुत सारे लोगों को शायद अभी पता चल गया होगा, मैं एक बार देख लेता हूँ, बट फिर भी आपके लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है और मैं चाहता हूँ कि आप वो तोहफा देखें। और सारे स्टूडेंट को ये मेरा पहला तोहफा है और एक तोहफा मैं और आपको दूंगा बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, और वो मैंने आपसे शेयर कर ही दिया है, पर एक बहुत बड़ा तोहफा तो मैं अभी Live Session में ही आपको दे रहा हूं। हर एक बच्चे को वो तोहफा है मेरी तरफ से। कौन कौन इस तोहफे के लिए तैयार है? Just write down in chat section कौन कौन वो तोहफा देखना चाहता है। मैं चैट में चाहता हूं कि आप लोग सब लिखें एक बार। जितने भी मेरे बच्चे हैं जो बोर्ड एग्जाम की, नीट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उन बच्चों को आज आपके A2 Sir की तरफ से एक बहुत बड़ा तोहफा है। और we have we have worked really very hard for that, और वो तोहफा मैंने आपके लिए संजो के रखा था और अब वो वक्त आ गया है कि जब मैं आपको दूं, और इसके लिए बहुत लोगों ने मेरा सपोर्ट किया और uh, मैं उनके उनके नाम और uh, उनके बारे में भी आप लोगों को बताऊंगा। बट कभी कभार एक सपना होता है ना जो हम देखते हैं और हकीकत में जब वो बदलने लगता है तो बहुत खुशी होती है। और मैंने जो भी सपना सपना देखा है या जो भी मैं करना चाहता हूँ वो आप लोगों को ध्यान में रख के करता हूँ। और आज का ये जो Gift है, ये पहला Gift है मेरी तरफ से, रिटायरमेंट का Gift है, मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ। और रिटायरमेंट के बाद मैं एक Gift और दूंगा जिसके बारे में मैं आप लोगों को डिस्कशन कर ही चुका हूं कि एक ऐसी चीज देने वाला हूं जिससे हर एक हिंदुस्तान के बच्चे को जिसके पास पैसा नहीं है वो क्या कर सके, वो अपने सपनों को, अपने कोचिंग के करने के सपनों को, कोर्सेज पूरा करने के सपनों को पूरा कर सके। और आज जो अब मैं आप लोगों को Live Session में Gift देने वाला हूं वो मेरे सारे बच्चों के लिए जो मुझे इतना प्यार करते हैं, जो ट्वेल्थ बोर्ड में तैयारी कर रहे हैं, नीट की तैयारी कर रहे हैं, वो वो चीज मैं आप लोगों को देना चाहता हूं। सो वो चीज क्या है जरा आप उसको ध्यान से देखिएगा। और ये रिटायरमेंट का मेरा पह, मेरा पहला Gift है। सो uh, चलो मैं आपको उसके बारे में बताता हूँ, है ना। चलिए, एंड what is that, वो Gift, वो सब, वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। ये तोहफा स्पेशली आप स्टूडेंट्स के लिए, और वो है ये। रेडी हो आप लोग वो तोहफा देखने के लिए? और ये बहुत कम लोगों को पता है, अभी तक किसी को नहीं पता था, लेकिन अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप लोग तैयार हो सब उस Gift को देखने के लिए? Okay, this is the gift for all of you from my side. Yes, अब आपके A2 Sir बन गए हैं ऑथर। मेरा ये बहुत एक एक सपना था कि मैं एक बुक लिखूं, एक बुक का ऑथर बनूं, और इस सपने को अब मैं पूरा करने जा रहा हूं। यस, ये मेरी पहली बुक है। रिटायरमेंट में अभी एक साल पड़ा है, लेकिन ये मेरी पहली बुक है। और भी बहुत सारी बुक्स हैं जिसमें हम लोग काम कर रहे हैं, बट ये बुक मैं आपको मेरी तरफ से Gift दे रहा हूं। जो भी ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं जो कि ट्वेल्थ बोर्ड में जा रहे हैं, इंजीनियर arvind arora आपके A2 Sir आपके लिए सीबीएसई की सैंपल क्वेश्चन की पेपर केमिस्ट्री रिवाइज सिलेबस वाली, वो भी नए सिलेबस वाली बुक फाइनली आप लोगों के सामने मैं रखने जा रहा हूं। बहुत क्लासिकल बुक है और ये सबसे बड़ा Gift है मेरे जितने भी बच्चे हैं उन सबको। And this is my first book. और अभी अगर आप a2motivation देख रहे हैं तो वैसे वहां पर एक शॉर्ट वीडियो मैंने डाल भी दिया है, पर इस बुक में क्या खास है वो मैं आपको बताता हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके A2 Sir अब ऑथर बन गए हैं और ये मेरी पहली बुक है। और first of all thank you so much Vedantu, क्योंकि वेदांतु नहीं होता, आनंद सर नहीं होते, वंशी सर नहीं होते, पुलकित सर नहीं होते, तो शायद arvind arora गुमनामी के पन्नों में कहीं होता। Thank you so much family, मेरे मेरे परिवार वालों ने हमेशा मेरा साथ दिया है। अगर वो लोग नहीं होते तो शायद मैं यहाँ तक नहीं पहुंचता। और इस बुक में क्या है वो मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए जानना, और ये पहली बुक है मेरी। एंड uh, ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज है, ये Gift मैं आप लोगों को देना चाहता था। पहले तो मैं आप लोगों को वो बुक दिखाता हूँ। Thank you so much जो कंग्रेचुलेशंस कह रहे हैं। uh, हर एक चीज़ में मेहनत लगती है और इसमें हमने बहुत मेहनत की है। And this is the gift for all of you, ये Gift है। और uh, मैं एक एक करके इसके बारे में, इसकी खासियतों के बारे में बताता हूँ आपको, क्योंकि आप जब बुक्स की बुक की, सिर्फ ये बुक नहीं है, ये सिर्फ बुक नहीं है, आपको बहुत सारी बुक्स मार्केट में मिलेंगी, ये सिर्फ बुक नहीं है, इस बुक में बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आपके लिए वन शॉट सॉल्यूशन हो सकती हैं। और ये ये पहला Gift मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ। क्या खास है इसमें, चलो मैं आपको बताता हूँ। सो, सबसे पहले तो खास ये है कि ये A2 Sir की बुक है। क्लास 11 मेरे पहली बार किसी बुक में मेरा नाम लिखा हुआ है, ये इसकी खास बात है। अब इसमें क्या चीज़ें खास है उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले तो एक एक चीज़ एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। This is the book जो मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। अब ये A2 Sir की बुक है, कैसे पता लगेगा? ये इसका सेकंड पेज है। यहाँ पे जब आप इसको ओपन करेंगे इस बुक को, देखो जब घर पे बुक आई तो आपको बताना चाहता हूँ, देखो हम भारतीय हैं, इंडियन हैं, और इंडियन लोग क्या करते हैं, इंडियन ट्रेडिशन को कभी भूलते नहीं है। तो सबसे पहले ऊपर वाले का नाम लिया है, स्वस्तिक बनाया है बुक पे, सो ये दिख रहा होगा आप लोगों को। ये बुक की खास बात यह कि आप जब सेकंड, आपको कैसे पता लगेगा A2 Sir की बुक है, तो जब आप सेकंड पेज पर जाएंगे तो यहाँ पर आ, मेरे इंस्टाग्राम का डायरेक्ट बारकोड दिया है। जब आप इसे स्कैन करेंगे आप सीधे मेरे इंस्टाग्राम पे पहुंच जाएंगे, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा।
कि A2 Sir की और साथ में एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है। आ, मैं थोड़ा पढ़ता हूँ क्योंकि मेरे लिए प्राउड की बात है, मेरी फैमिली के लिए प्राउड की बात है और मैं चाहता हूँ कि हर किसी के you know ज़िंदगी में दिन आए और मेरे मेरी ज़िंदगी में दिन आया। मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ और उसके लिए सबसे पहले वेदांतु बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन जिन्होंने इसे पब्लिश किया है उनका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इस बुक के जो पब्लिशर है उनका बहुत मार्केट में मतलब पब्लिशिंग हाउस, एक बहुत ही प्रेस्टीजियस पब्लिशिंग हाउस ने इस बुक को पब्लिश किया है। Thank you so much Agarwal, मैं आपको बताता हूँ, अग्रवाल ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस, उन्होंने इसे पब्लिश किया इस बुक को। धन्यवाद देना इसलिए बनता है क्योंकि it's not easy to find out a good publisher और मेरी बुक को इतना अच्छा सपोर्ट मिलेगा मुझे नहीं पता था। और finally Agarwal group of publication काफ़ी काफ़ी बड़ा नाम है हिंदुस्तान में, इंडिया में। आप ऐसे बहुत सारे लोग जानते होंगे। पैन इंडिया की कंपनी है और अमेज़ॉन पे रजिस्टर, अमेज़ॉन पे इनको एक अलग से पेज मिला हुआ, वहीं पे आपकी आ, सर की बुक को आ, वहाँ पर रजिस्टर किया हुआ है। मैं आपको बताता हूँ। सो फाइनली ये वो बुक है और यहाँ से आप मुझे मेरे बार कोड को सीधे स्कैन करके इंस्टाग्राम पे पहुँच सकते हैं। खैर ये तो मेरे बारे में था, अब बुक के बारे में आते हैं। इस बुक की क्या खासियत है वो जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो मैं आपको बताता हूँ एक एक करके। तो आपको बताता हूँ, सबसे पहले तो कंटेंट पेज जब आप खोलेंगे तो कंटेंट पेज में आप क्या क्या चीजें हैं मैं आपको डिटेल में बताता हूं। कंटेंट में क्या है ताकि आपको समझ में आए कि बुक इतनी इंटरेस्टिंग क्यों है। सबसे पहले तो कंटेंट पेज पे हमने जो कवर किया है वो है ब्लूप्रिंट। ब्लूप्रिंट का क्या मतलब है? बेसिकली क्वेश्चन पेपर कैसे डिजाइन होता है, आपका केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर कैसे डिजाइन होता है, इसको पूरा हमने किया है। फिर उसके बाद टाइम मैनेजमेंट दिया है कि हर एक क्वेश्चन पे, सेक्शन ए के क्वेश्चन पे, सेक्शन बी के क्वेश्चन पे आपको कितना समय देना है, ये भी इसमें टाइम मैनेजमेंट लिखा हुआ है कि आपको हर क्वेश्चन में कितना समय देना है जब आप पेपर देने जाओगे। किस क्वेश्चन में एक मिनट लगाना है, किस क्वेश्चन में दो मिनट लगाने हैं, किस क्वेश्चन में चार मिनट लगाने हैं, ये सारा डिटेल दिया है। इसके अलावा टॉपर्स के टिप्स दिए हुए हैं। ये टॉपर्स के टिप्स मतलब टॉपर्स किस तरह से पेपर को लिखते हैं ट्वेल्थ के, उनके टिप्स दिए हुए हैं और बहुत अमेजिंग है, जिससे आपको समझ में आएगा कि आप लोगों को बोर्ड का एग्जाम का पेपर कैसे करना है। इसके अलावा रिड्यूस्ड सिलेबस दिया हुआ है। अभी तक शायद ही आपको ऐसी बुक मिलेगी जो रिड्यूस्ड सिलेबस पे होगी। इसमें रिड्यूस्ड सिलेबस पे कंप्लीटली ये बुक है। रिड्यूस सिलेबस भी दिया हुआ है और उसके साथ साथ डिलीटेड पोर्शन भी दिया हुआ है, जो डिलीट कर चुके हैं वो डिलीटेड पोर्शन भी दिया हुआ है, ठीक है, जिससे आपको कहीं भागना नहीं पड़ेगा। फिर उसके बाद है आपके छोटे छोटे से सवाल हैं, ठीक है। Can we use black pen in CBSE board exam, आपके क्वेश्चंस लिए हुए हैं जो बच्चों को काफी ज्यादा रहता है कि बोर्ड एग्जाम जाने से पहले, है ना, मम्मी पापा से तो अपन दही खा सकते हैं, लेकिन बाकी चीजें किससे पूछेंगे, नहीं तो मम्मी तो हमें दही खिला के एग्जाम देने के लिए भेज देगी, बाकी चीजें तो बाकी चीजों के आंसर्स है ना यहाँ पर दिए आपके सारे क्वेश्चन जो बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड होता है। क्या मैं ब्लैक पेन यूज कर सकता हूं, मुझे क्या पहन के जाना है, मुझे कब जाना है, कैसे जाना है, अपनी प्रिपरेशन कैसे करनी है, वहां जाके मुझे तीन घंटे कैसे बिताने हैं, इसके बारे में जितने भी क्वेश्चन आपके दिमाग में आते हैं वो सारे दिए हुए हैं।
फिर आते हैं इंपॉर्टेंट सीबीएसई कॉन्टैक्ट्स भी दिए हुए हैं, मतलब आपको अगर कहीं प्रॉब्लम है कुछ भी तो सारे सीबीएसई के इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट्स दिए हुए हैं जिनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अब आती है स्पेशली इस बुक में है क्या। सबसे पहले तो ऑब्जेक्टिव सेक्शंस है, सेक्शन है मैप्स, मतलब शॉर्ट में आपको पूरे सभी चैप्टर्स की समरी दी हुई है, एक एक चैप्टर की समरी दी हुई है। लुक एट इट, ये सबसे इंटरेस्टिंग चीज है। माइंड मैप्स बोलते हैं ना, माइंड मैप्स थ्योरी नहीं लिखी हुई है, समरी दी हुई है, माइंड मैप्स बनाए हुए हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग। चैप्टर वन से लेके सारे चैप्टर के माइंड मैप्स बनाए हुए हैं, ए टू जेड चैप्टर्स के माइंड मैप बनाए हुए हैं। तो ये सबसे इंटरेस्टिंग चीज है। तो मैं आपको एक एक करके आगे दिखाता हूं। क्वालिटीज क्या है बुक की। क्वालिटीज सबसे पहली है रिड्यूस सिलेबस पर ऐसी बुक आपको शायद ही अभी मिले, अभी कोई भी ऐसा पब्लिशर नहीं है जिसने रिड्यूस सिलेबस पे बुक बनाई हो। और रिड्यूस सिलेबस में भी सारे के सारे एक चैप्टर्स के की पॉइंट माइंड मैप्स यहां पर दिए हुए हैं। जरा आप देखो, अगर आप लोगों को सारे चैप्टर के माइंड मैप्स मिल जाएं तो आप सोचिए कि आपका समय कितना you know बर्बाद होने से बच गया। ये सारे के सारे माइंड मैप्स हैं जो कि बहुत मेहनत से तैयार किए गए हैं, और ये ये सारे के सारे माइंड मैप, सारे चैप्टर ए टू जेड, ऐसा कोई चैप्टर ही नहीं है जिसको छोड़ा हो। तो बस वो चैप्टर छोड़े हैं जो कि <laughs> पोखरियाल जी ने छोड़ दिए थे, वो वाले चैप्टर छोड़ दिए, रिड्यूस सिलेबस पर है, ठीक है, कंप्लीटली। फिर उसके बाद क्या है इस बुक के अंदर, सारी थ्योरी आपको एक ही जगह मिल गई, आपको कहीं बुक खोलने की जरूरत ही नहीं है। ये सबसे खास बात है इस बुक की। और फिर उसके बाद आते हैं सैंपल पेपर्स। 2019, 2020, 2018 के सैंपल पेपर्स दिए हुए हैं। ना सिर्फ सैंपल पेपर्स दिए हुए हैं, उनको बकायदा उनके सॉल्यूशंस भी गिवन है, और बहुत सारे, सिर्फ ये तो तीन इयर्स के सैंपल पेपर्स हैं, मैं आपको दिखाता हूं। और उसके अलावा आप इनिशियली कंटेंट में देखेंगे तो sample paper number one CBSE sample paper ninth October 2020 का, उसके बाद सीबीएसई 2020 बोर्ड एग्जाम, उसके बाद सीबीएसई 2019 का, और उसके बाद सैंपल पेपर आपको कंटिन्यू दिए नो। और बकायदा सैंपल पेपर के सॉल्यूशंस भी गिवन है कि किसका क्वेश्चन का आंसर किस पे क्या होगा, डिटेल्ड सॉल्यूशन है जिससे आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना कैसे है। और फिर फाइनली जब आप ये सारे पेपर कर लोगे तो नीचे आप लोगों को यहां पर तीन सैंपल पेपर आपके सेल्फ असेसमेंट के लिए भी दिए हुए हैं। तो ये आपकी अरविंद सर की बुक है। और अब मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में और बता देता हूं। फाइनली आप लोगों की दुआओं से, आप लोगों के प्यार से मेरे जिंदगी का ये सपना भी पूरा हो गया, और इसके लिए thank you so much to all of you, मेरे ए टू के लॉयंस जितने भी स्टूडेंट हैं। और अब बुक के बारे में थोड़ा सा डिटेल और बता देता हूं। रिड्यूस सिलेबस पे आपको शायद ही कोई ऐसी बुक मिले। इसके अलावा चैप्टर वाइज आपको वहां पर पॉइंट दिए हुए हैं, एमसीक्यूज के सेक्शंस दिए हुए हैं, फाइनल रिवीजन कर सकते हो आप डायरेक्टली, आपको बुक लेने की जरूरत नहीं है। लॉट्स ऑफ सैंपल पेपर्स हैं जिनमें आपको बकायदा रिड्यूस सिलेबस पे सारे के सारे जो लेटेस्ट पैटर्न है उसके ऊपर ये सारा का सारा आपको बुक दिया हुआ है, कंप्लीट उसी के ऊपर बनाई गई है, ठीक है।
और उसके अलावा डिटेल्ड सॉल्यूशन है, हर एक कॉन्सेप्ट को, डाउट को हमने क्लियर करने की कोशिश करी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो हर एक बच्चे को काम आएगा। इसके अलावा क्वेश्चन को हमने सेलेक्ट किया है, टेन थाउजेंड क्वेश्चन की बुकलेट से क्वेश्चन को सेलेक्ट किया गया ताकि आप लोगों को अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस मिल सके। And finally tips and tricks भी बताई हैं, एग्जाम मैनेजमेंट टिप्स बताई गई हैं टॉपर्स के थ्रू जो मैंने आपको बताई थी, है ना। और एक्सपर्ट्स के रिव्यू भी करवाया गया। ऐसा नहीं था कि बुक, आ, बुक हो गया है सारा और उसके बाद उसको छाप दिया गया, पब्लिश कर दिया गया, ऐसा नहीं है। एक्चुअली एक्सपर्ट से उसका रिव्यू भी करवाया गया और फाइनली बेस्ट क्वालिटी, एक गलती भी ना रह जाए ऐसी कोशिश हमने की है। ये सबसे खास बात है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब मेरे सामने आ, ये, क्योंकि इतना आसान नहीं होता बुक को पब्लिश करना, उसके बहुत सारे कॉस्ट होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन इनिशियली मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि आप हमारे बच्चों के लिए, हम लोगों को प्रॉफिट नहीं चाहिए, हमारे बच्चों के लिए हम कितना कर सकते हैं। सो फाइनली ये बुक हैवी डिस्काउंट पे आप लोग के लिए अवेलेबल है। मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको ये बुक लेनी है, बट मैं ये कह रहा हूँ कि ये बुक मेरी ज़िंदगी का एक सपना था और जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता था। कहीं किसी बुक में नाम हो और उसके लिए मेहनत की और फाइनली आपके A2 Sir की ये बुक एज अ Gift मैं आपको दे रहा हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ A2 Sir की याद में you can buy this book and in fact आपके बोर्ड एग्जाम बहुत अच्छे जाएंगे, ये मैं आप लोगों को श्योरली कह सकता हूँ, ठीक है। सो A2 Sir की याद में you can buy this book. अब आप कहोगे कि इस बुक का कॉस्ट क्या है, कैसे परचेज करनी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, बीइंग एन ऑथर मेरे लिए प्रिविलेज की बात है कि मेरी बुक अमेजोन पे लिस्टेड है। अमेजोन से आप सीधे खरीद सकते हो। अब आप समझ सकते हो कि अगर कोई बुक या कोई चीज़ अमेजोन पे लिस्टेड है तो वो इतनी आसानी से तो लिस्ट नहीं हुई होगी। A2 Sir की जो बुक है वो अमेजोन पे लिस्टेड है और आप अमेजोन से सीधे खरीद सकते हो। मैं आपको थोड़ा सा वो भी बता देता हूँ, अगर आप चाहें तो A2 Sir की याद में ये बुक ले सकते हैं। ये लिंक है जिसको क्लिक करेंगे तो शायद हम वहां पर सीधे पहुंच जाएंगे। जी, क्लिक किया और ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, क्लिक करते ही amazon.in ये है और आपको मैं इसका लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, अगर आप लोगों को लिंक चाहिए तो अभी मैं आपको बता देता हूं। फाइनली सबसे अच्छी चीज, मतलब मेरे लिए प्राउड की चीज ये है कि जब आप amazon.in लिखेंगे तो पूरा का पूरा बैनर ही आपके A2 Sir को डेडिकेट किया गया है। Thank You So much. मेरे पास कोई वर्ड्स ही नहीं है इसके लिए, अब इससे ज़्यादा अच्छा क्या हो सकता है मेरी ज़िंदगी में। So thank you so much Agarwal publication, जिन्होंने ये मुझे मौका दिया, मेरे लिए बहुत प्रिविलेज की बात है। एंड फाइनली जब आप अमेजॉन पे एक पूरा कवर पेज ही मुझे दे दिया गया है और ये मेरे लिए एक और गर्व की बात है मेरे लिए, और मैं आभारी हूँ इसके लिए सब, सब जितने भी लोग हैं जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया। मतलब इससे बड़ा दिन शायद ही मेरी ज़िंदगी में कभी आए।
मैं चाहता हूं कि ऐसे और बड़े दिन आए, पर ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा दिन है। So finally master of chemistry class twelfth Arvind sir, आपके A2 Sir की बुक मैं आप लोगों के सामने केमिस्ट्री की पहली बुक में रखने जा रहा हूं। अब आप लोग पूछ रहे होंगे शायद कि इसका प्राइस कितना है, तो मैं आपको दिखा देता हूं। जब आप नीचे जाएंगे स्क्रॉल करते हुए तो दिस इज द बुक जो मैं आपको दिखा ही चुका हूं। टू जीरो सेवन, दो सौ सात रुपए की बुक है ये, 207, और इसको आप अपने कार्ट में डाल के अमेज़न से परचेज कर सकते हैं। This is the book, chemistry की ये बुक है और ये बुक मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आपने इससे अच्छी बुक मार्केट में नहीं देखी होगी रिवाइज सिलेबस पे। और एक्चुअल में ये बुक का कॉस्ट तीन सौ उन्नीस रुपए था, थ्री हंड्रेड नाइनटीन रुपीज, लेकिन उस पे अभी हमारे A2 के लॉयंस के लिए, हमारे A2 फैमिली के लिए, जब हमने कहा कि we, we don't need any profit, जो हमारा इनिशियल, अ, जो हमने स्टॉक मंगवाया है बुक्स का, उनमें जिन्होंने परचेज करनी है आप अभी कर लेना, क्योंकि अभी मैसिव डिस्काउंट है उस पर 35% का, क्योंकि उसके बाद जो स्टॉक आएगा शायद ये रिवाइज प्राइसेस आपको ना मिले। तो मैं चाहता हूं कि आप जो इनिशियल स्टॉक हमने करवाया है उसमें ये बुक मात्र दो सौ सात रुपए की है और इसे आप अमेज़न से ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। लिंक मैं आपको थोड़ी देर में दे देता हूं। और अगर आप, और मैं आपको कह सकता हूं कि बुक अल्टीमेट बुक है, बहुत रातें लगी हैं इसको बनाने में, है ना, बहुत मेहनत लगी है इसको बनाने में। और मैं चाहता हूं कि एक बार आप लोग इस बुक को मंगवा के, अब क्यों मंगवानी है वो भी मैं आपको बताता हूं, एक बार बुक को मंगवा के आप जरूर देखिएगा, क्योंकि एक, एक होता है ना, एक बहुत, मैं चाहता हूं आप भी अपनी जिंदगी में मेहनत करें, और जब आप मेहनत करें और कोई चीज करें और दूसरा उसे अप्रिशिएट करे, तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। सो ये बुक एक बार आप मंगवा के जरूर देखिएगा। दो सौ सात रुपए का ये बुक है, टू जीरो सेवन रुपीज, और 35% डिस्काउंट है। इनफैक्ट अगर आपको केमिस्ट्री की बुक अच्छी लगे तो नीचे आपके पास, अ, केमिस्ट्री के अलावा बाकी सैंपल पेपर्स की भी बुक है, आप चाहे तो पूरा बंच खरीद सकते हैं। फिजिक्स की भी है, मैथमेटिक्स की भी है, इंग्लिश की भी है, बट केमिस्ट्री की मेरी है। सो केमिस्ट्री की ये बुक और पूरा बंच ऑफ बंडल 786 रुपीज का है, सात सौ छियासी इज अ लकी नंबर, और वो भी प्राइम में। Look at it, this is in prime. So आप सोचिए कि ये जो बुक है वो मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। मैं बस ये सोच रहा हूँ कि ये सपना पूरा हुआ है। धन्यवाद, किसको थैंक यू बोलूँ मुझे समझ नहीं आ रहा। सो, uh, नीचे बंच ऑफ बंडल्स दिए हुए हैं, आप कोई भी बुक परचेज कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप एक बुक मंगवा के देखना चाहें तो केमिस्ट्री की एक बुक आप जरूर मंगाइएगा, मेरी तरफ से मैं आप लोगों को बोल रहा हूं। और एक्चुअल में इससे पहले तक ये जितने भी सैंपल पेपर्स थे, जो इनसे पहले सैंपल पेपर्स आए थे, ऑलमोस्ट 300 एंड मोर थे। सो आफ्टर माई रिक्वेस्ट ये सैंपल पेपर आपको सिर्फ 207 रुपीज़ में मिल रहा है, और इसमें ये सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को मैंने अभी बताई। सो, ये एक बहुत बड़ा Gift है मेरी तरफ से।
और इनफैक्ट ये सिर्फ अमेज़ोन पे नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप अमेज़ोन से करना चाहें, हमारे ये एजुकार्ट पे भी है, आप एजुकार्ट पे जाके भी ऑर्डर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी साइट है, अमेज़ोन पे अवेलेबल है। और उसके अलावा यहाँ पर ये फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है। तो फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, एजुटोक, ये एजुकार्ट, इन सभी पे अवेलेबल है, ठीक है। तो ये बुक है और जिसे आप परचेज कर सकते हैं। अब मैं थोड़ी सी चीज़ें और बताता हूँ। अब आपको ये बुक कहाँ से लेनी है उसके बारे में भी थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। तो काफ़ी लोग हैं जो अभी देख रहे हैं, तो आपको इसके लिए क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। लिंक मैं आपको अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, नहीं तो आप सीधे ए टू के लॉयंस पे जा सकते हैं। अभी मैंने रिसेंटली ये रही, ये जो अभी Live Session चल रहा है उसके जस्ट नीचे मेरी पहली बुक ए टू के लॉयंस है ना, ये अभी बत्तीस मिनट पहले ये वीडियो रिलीज हुआ है। और इसी वीडियो के नीचे ये रहा chemistry first book publishing link दिया हुआ है। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप सीधे ऑर्डर कर सकते हैं। ये जैसे आप इसको क्लिक करेंगे आप सीधे ऑर्डर कर सकते हैं। मैं आपको फिर से बता देता हूं, जो बच्चे इसे ऑर्डर करना चाहते हैं, A2 motivation के अभी रिसेंटली ही वीडियो पब्लिश हुआ है A2 motivation पे। इस वीडियो के जस्ट नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा, ये मेरी पहली बुक, नाम भी यही रखा है मेरे, मैंने इसका मेरी पहली book, this is the video. इसको आपको क्लिक करना है इसी वीडियो के, और इसमें सारी चीजें मैंने बताई हैं, आप चाहें तो देख लीजिएगा। सिक्सटी सेकेंड का ये वीडियो है और उसके नीचे यहां पर ये लिंक दिया है, इसको क्लिक करिएगा, आप सीधे उस पेज पर पहुंच के आप सीधे ऑर्डर कर सकते हैं इसको। और बस यही सबसे बड़ा Gift जो मैं आप लोगों को देना चाहता था मेरे रिटायरमेंट का। एंड uh, इससे ज़्यादा मैं क्या ही कहूँ। और अब मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें और बताता हूँ। सो फाइनली ये लिंक है जिसको क्लिक करके आप, आपको A2 motivation के उस वीडियो में भी मिल जाएगा। This is the link, Amazon dot two slash three R C Z, ये है एल वी सेवन। आपको लिखने की जरूरत नहीं है, लिखने की जरूरत नहीं है आपको। मैं अभी इसी वीडियो में, नहीं तो आप A2 motivation में अभी वीडियो रिलीज हुआ है उस वीडियो के नीचे जाके उस पर क्लिक करके उसे परचेज कर सकते हैं। So don't worry about that, ठीक है। चलिए तो हम्म सो फाइनली ये Gift था मेरी तरफ से आपको। आप बताइए कि आपको ये Gift कैसा लगा। हर एक चीज़ को करने में बहुत मेहनत लगती है और जब वो मेहनत सफल हो जाती है तो उससे अच्छा फीलिंग कभी नहीं आती है। और मेरे ख्याल से आप लोगों को भी प्राउड फील हुआ होगा, और मैंने आप लोगों से कहा भी था, आप लोगों को याद हो तो। मुझे आज ऑलमोस्ट बारह साल हो गए यूट्यूब पे, सात साल हो गए, और बहुत मेहनत लगी है, रातों रात नहीं पहुँचे यहाँ तक।
सात साल की मेहनत के बाद आपके A2 Sir का इतना नाम बना और फाइनली एक सपना हुआ करता था जब हम दूसरों की बुक पढ़ा करते थे। आज मैं अपनी बुक लेके, अपने हाथ में अपनी बुक लेके खड़ा हूं और मैं चाहता हूं कि इस पल को आप लोग यादगार बनाएं। 2022 का बैच मेरा आखिरी बैच होगा और आपको ये बुक बुक क्यों लेनी है मैं उसके बारे में भी रीज़न बताता हूं। बहुत सारे रीज़न तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है वो है A2 Sir की याद में। तो मैं आप लोगों से कहूंगा कि आप लोग A2 Sir की याद में इस बुक को ज़रूर लें और मैं आपको ये वादा कर सकता हूं, ये प्रॉमिस दे सकता हूं कि ये बुक एक वन शॉट फाइनल सॉल्यूशन है। इसके अलावा आपको कोई बुक देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। So just purchase that book, Amazon पे अवेलेबल है और मेरे लिए बहुत प्राउड की बात है कि मेरी बुक जो पहली बुक है वो अमेजॉन पे लिस्टेड है। Thank you so much. ये लिंक है, इसको मैं अभी a2 motivation के उस वीडियो में प्रोवाइड कर चुका हूं, अदरवाइज मैं यहां पे भी प्रोवाइड कर दूंगा। अब और रीजन क्या हो सकते हैं, खुशी के पल क्या हो सकते हैं? आप अपनी इस बुक के साथ जब आप परचेज करें, आपको पहुंच जाए, अपनी इस बुक के साथ एक सेल्फी लीजिएगा। इस तरह से सेल्फी आप लोग सभी लेते हैं और सेल्फी को इंस्टाग्राम पे डालिएगा और मुझे टैग कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम पे डाल दीजिए, ट्विटर पे डाल सकते हैं, फेसबुक पे डाल सकते हैं, मुझे टैग करिएगा और मैं उसे रीटैग करूंगा अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे जो भी इस बुक को खरीदेगा। सो, आप में से बहुत सारे बच्चे मेरे साथ इन प्लेटफॉर्म्स पे जुड़े हुए हैं, आप जुड़िए मेरे साथ, बुक खरीदिए और उसके बाद एक सेल्फी लीजिए और फिर मुझे टैग करना मत भूलिएगा। दूसरी खास बात पर आते हैं, आप इस बुक को रिव्यू भी कर सकते हैं। परचेज करने के बाद आप इस बुक को रिव्यू करिएगा और जो रिव्यू बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे लिखे होंगे, दिल से लिखे होंगे, उसको मैं खुद a2 motivation पे आ, उसको उन रिव्यूज को मैं बताऊंगा Live Session में कि किन किन ने क्या क्या लिखा। ये भी एक रीजन है बुक लेने का। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, लास्ट अनाउंसमेंट मैं करने जा रहा हूं और वो ये है कि जो भी बच्चा आज के सेशन में आ, मेरे लिए एक इमोशनल सेशन है और मेरे लिए एक प्राउड मोमेंट भी है, और मैं चाहता हूं कि आप में से जितने भी लोग हैं जिनके पास ईमेल आईडी है और जो यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करते हैं, आप आज के सेशन पे वीडियो अपलोड करें और जो बेस्ट वीडियो अपलोड होगा उसको मैं खुद प्रमोट करूंगा, उसके YouTube Channel को मैं खुद प्रमोट करूंगा। ये बड़ी अनाउंसमेंट मैं कर रहा हूं। आप इस वीडियो को लें, उनमें से बेस्ट मोमेंट को आप कैप्चर करें, एक वीडियो बनाएं, वीडियो बनाने के बाद अपने YouTube के चैनल पे डालें और मुझसे शेयर कर देना। जो बेस्ट वीडियो होगी उसे मैं a2 motivation, उसके चैनल को, उसके YouTube Channel को मैं a2 motivation पे खुद प्रमोट करूंगा Live Session में। मैं कमेंट भी प्रमोट करूंगा और आपके YouTube Channel को भी प्रमोट करूंगा। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि A2 Sir की याद में, A2 Sir के लिए जो इतना प्राउड मोमेंट है, आप मेरे साथ इस मोमेंट को जियो और इस बुक को, ये जो बुक है, ये बुक अमेजॉन पे बेस्ट सेलिंग बुक बनाओ। मैं ये चाहता हूं अमेजॉन की रेटिंग में सबसे हाईएस्ट और बेस्ट सेलिंग बुक ये बने, और ये सिर्फ आपकी आपकी दुआओं पे डिपेंड करता है। और दूसरी बुक भी ऑलमोस्ट रेडी है, We have worked really very hard और फाइनली ये एक बुक के बाद दूसरी बुक भी आएगी और मैं चाहता हूँ इसको बेस्ट सेलिंग बुक बनाओ, अमेजोन पे छा जाए ये बुक, है ना, इतने ऑर्डर्स हो जाएं कि अमेजोन वाले भी इसको बेस्ट सेलिंग बुक में you know nominate करें, मैं ये चाहता हूँ। और आप हैं तो सारी चीज़ें पॉसिबल हैं। तो मैं इसलिए आप लोगों से कहता हूँ कि ये बुक आपको A2 Sir की याद में खरीदनी है। So thank you so much. ये एक बड़ा मोमेंट मैंने मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया और uh, मुझे पता है कि आप लोग भी uh, इसे डेफिनेटली अप्रिशिएट कर रहे हो, इसे डेफिनेटली एक्सेप्ट कर रहे हो and thank you so much for everything जो भी आप लोगों ने ए टू को A2 Sir बनाने में जितना आप लोगों ने कंट्रीब्यूट किया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सो फाइनली मैंने आपको बता दिया कि बुक के साथ आपको और और क्या मिल रहा है। एंड जाते जाते मैं एक बार फिर से अनाउंस कर देना चाहता हूं, 2021 के बाद 2022 मेरा आखिरी साल होगा एज अ केमिस्ट्री टीचर। उसके अलावा मैं उस साल में जो एक साल है उसमें जो नए केमिस्ट्री के टीचर्स हैं जो टीचिंग करना चाहते हैं, जो यूट्यूब पे जिनके जिनमें कैलिबर है, जो बहुत अच्छा करना चाहते हैं, उन्हें मैं तैयार करूंगा, उन्हें प्रमोट करूंगा और हो सके बेस्ट टीचर्स को हम लोग वेदांतु प्लेटफॉर्म पे भी लेके आएंगे। ये मेरा सपना है, इस एक साल में मैं नए टीचर्स जनरेट करना चाहता हूँ। अब फर्क नहीं पड़ता केमिस्ट्री के हैं, बायोलॉजी के भी हो सकते हैं, फिजिक्स के भी हो सकते हैं, सब्जेक्ट नहीं पढ़ा सकता हूँ लेकिन यूट्यूब की टेक्निक्स तो सिखा ही सकता हूँ, क्योंकि यूट्यूब पे सब बाल सफ़ेद नहीं हुए हैं बट यूट्यूब पे सात आठ साल निकाल दिए हैं और ऊपर वाले की दुआ से इंडिया के टॉप हंड्रेड यूट्यूबर्स में मेरा नाम आता है। और बस अब इससे ज़्यादा मैं क्या ही कहूँ। तो अगर आप में से बहुत सारे लोग जिनको जिनको लगता है कि उनमें केमिस्ट्री पढ़ाने का पोटेंशियल है, आप मुझे मेल कर देना Arvind dot Arora at the rate Vedantu dot com वहाँ पे, और फिर उनमें से जो बेस्ट टैलेंट होगा उसको आ, हम लोग नरिश करेंगे और हो सकता है आपको वेदांतु में पढ़ाने का मौका भी मिल जाए। और उसके अलावा ये मेरी पहली बुक है, we have worked really very hard, और इस पहली बुक को मैं डेडिकेट करता हूँ कुछ लोगों को, स्पेशल थैंक्स है उन लोगों को। सब सबसे पहले Vedantu, thank you so much. आप लोग वेदांतु फैमिली इतना सपोर्ट करने के लिए, इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बाय द वे मैं आपको बताता हूँ, बहुत लोग बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन छोड़ते हैं, शायद वो किसी चीज़ को लेके नाराज़ या ऐसा कुछ होते होंगे। मेरी वेदांतु फैमिली और स्पेशली ये तीन लोग जो फाउंडर्स हैं, Anand sir, Pulkit sir, Vamshi sir, मतलब दे आर रियली, मतलब मेरे पास कोई वर्ड्स ही नहीं है। मैं उनका ज़िंदगी भर आभारी रहूँगा क्योंकि उन्होंने मुझे वेदांतु का फैमिली का हिस्सा बनाया, मुझे एक्सेप्ट किया द वे आई एम. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, जो बाकी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन में जब हम जाते हैं तो वो ऐसे एक्सेप्ट नहीं करते जैसे आप हो।
आनंद सर, पुलकित सर और वंशी सर ने मुझे ऐसे एक्सेप्ट किया जैसे मैं मैं हूं, मुझे बदलने की कोशिश नहीं की। और इसीलिए मैं वेदांतु फैमिली को छोड़ के नहीं जाना चाहता हूं, मैं छोड़ूंगा भी नहीं। वेदांतु मेरे लिए बहुत बड़ा एक सपोर्ट सिस्टम है। आनंद सर बहुत बहुत शुक्रिया, वंशी सर बहुत बहुत शुक्रिया, पुलकित सर बहुत बहुत शुक्रिया। ये बुक मैं आपको डेडिकेट करना चाहता हूँ, ये आपके आपके ए टू की ये पहली बुक है and this book is for you. Anand sir मेरे बड़े भाई के जैसे हैं, Pulkit sir, Vamshi sir, this is this this book is for you. So ये पहले मैं उन्हें डेडिकेट करना चाहता हूँ। दूसरा मेरे फैमिली मेंबर्स जिन्होंने हमेशा मुझ पर यकीन रखा, मुझे बैक सपोर्ट दिया और हमेशा मेरा साथ दिया। Thank you so much each and every person of my family, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन इन सब में से सबसे ऊपर आप बच्चे, इतना सपोर्ट करने के लिए, इतना प्यार देने के लिए, अगर आप लोग नहीं होते तो शायद मैं यहां तक कभी पहुंचता ही नहीं। और मैं चाहता हूं कि आज, मतलब मैं, मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं है आप लोगों के प्यार को बयां करने के लिए, क्योंकि आप लोगों ने इतना अनकंडीशनल लव दिया। यूट्यूब पे बहुत सारे एजुकेटर्स हैं, बहुत सब लोग अच्छा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आप अपने ए टू की वीडियो देखने आते हो, फिर भी आप अपने ए टू की वीडियो देखते हो, फिर भी आप अपने ए टू को इतना प्यार करते हो। और मैं देख के हैरान रह गया था कि जिस वक्त मैंने रिटायरमेंट का वो पोस्ट डाला, इतने सारे कमेंट्स और इतना सारा प्यार देख के, मतलब मैं खुद, मेरे हाथ कांपने लगे थे कि मैं सही कर रहा हूँ या गलत, मुझे अंदाज़ा ही नहीं हो रहा था। बट फिर मुझे लगा कि हाँ, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, sacrifice is very important in life. So आज का ये जो मेरा सेक्रीफाइस है वो आने वाले समय में उन सब बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी चीज पैदा करने जाएगा, पैदा करेगा, जिससे आने वाली जनरेशन को कभी एजुकेशन के लिए किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे, स्कॉलरशिप के लिए हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। कुछ ऐसा करने जा रहा हूं मैं, इसीलिए मेरा एक जगह से रिटायरमेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और फाइनली एक बहुत बड़ा दिन, और उस इस बुक के लिए, ये आपकी A2 Sir की पहली बुक है और इसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं अग्रवाल पब्लिशिंग हाउस की। बहुत बहुत शुक्रिया अग्रवाल ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस, दिल से शुक्रिया, क्योंकि इतना बड़ा नाम अगर आपके साथ हो तो क्या ही वर्ड्स हैं। So thank you so much, thank you so much Agarwal family, Agarwal books of publication, मेरी बुक को जगह देने के लिए, मेरी बुक को अमेजॉन पे लिस्ट करने के लिए। सो, आपके A2 Sir फाइनली ऑथर बन गए हैं। सो, ये बुक है और अब ये बुक आपको किसके लिए, हैशटैग A2 Sir की याद में लेनी है। हर एक बच्चे के पास, आपके पास अगर बुक है नहीं है कोई मैटर नहीं करता, ये बुक आपको A2 Sir की याद में लेनी है। And this is the first book.
of your A2 sir. और अगर ये बेस्ट सेलिंग में चली जाती है तो मैं आपको गारंटी देता हूं, we have worked hard for one more book जो आपके यहाँ नीट के एग्जाम में काम आएगी और ऐसी बुक होगी जो इससे पहले तक आपको नहीं दिखेगी मार्केट। सो ये सारी अनाउंसमेंट्स थी। आई थिंक अब सारे डाउट्स सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि एक्चुअल में आ, क्या था, और आई थिंक आप लोगों को सब बातों की क्लैरिटी भी होगी, है ना। Okay, somebody is asking reason for leaving. मैंने एक बार आप वीडियो को दोबारा देखना, मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं कि मैं क्यों जा रहा हूँ, कहाँ जा रहा हूँ, कैसे जा रहा हूँ, और हर एक चीज़ के पीछे रीज़न होता है। रिटायरमेंट का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप अरविंद सर आराम करना चाहते हैं, नहीं नहीं, अरविंद सर कुछ ऐसा करना चाहते हैं जिससे जितने भी अपनी आने वाली जनरेशन है, जितने भी स्टूडेंट हैं, उनको एजुकेशन के लिए किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़े। They can earn their education. कुछ ऐसा करने जा रहा हूं। स्कॉलरशिप के नाम पर बच्चे बहुत उदास हो जाते हैं, वो सब चीजें ना करनी पड़े उनको, वो अर्न करें और लर्न करें। एक ऐसे आइडिया के साथ मैं आने वाला हूं बहुत जल्द। थोड़ा वक्त लगेगा, तैयारी पूरी हो चुकी है, उसके लिए मुझे समय देना और वो चीज़ खड़ी करने के लिए मुझे मेहनत करनी है और इसीलिए मुझे जाना पड़ रहा है और कुछ नहीं, है ना। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है और बस वही पाने के लिए आज आपके A2 Sir कुछ खोने जा रहे हैं। पर फिकर नॉट, 2021 बैच के लिए मैं हूं, 2022 बैच के लिए हूं, और इस एक साल में मैं बहुत सारे केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी के जो टीचर्स हैं उनको मैं ट्रेन करना चाहता हूं। और मैं कोशिश करूंगा कि मैं जितना जितना मेरे पास है बुक्स के तौर पे मैं आपके सामने छोड़ दूं, बुक्स के तौर पे हमारे स्टूडेंट्स के सामने छोड़ दूं, बुक्स के तौर पे ये सारी नॉलेज हम आपको दे दें ताकि जिंदा रहूं, मेरी नॉलेज जिंदा रह सके। इससे ज्यादा तो मैं क्या ही बोलूं, है ना। Okay, so this is it. Finally एक बार मैं आप लोगों के चैट्स खोलना चाहता हूं और मैं जानना चाहता हूं कि आपका इसके बारे में क्या रिएक्शन है, आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं। और अब this is the time for A2 के लॉयंस। ओके, सो फाइनली मैंने मेरी बात कह दी। अब आपको ये बताना है कि आज का सरप्राइज कैसा लगा और आपको ये बताना है कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। मेरी तरफ से इतना ही। ओके, पहले मैं सच बता रहा हूँ, बहुत दिल भारी हो रहा था सेशन से पहले, ऐसा लग रहा था कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। बट अभी जब मैंने बताया कि मैं क्या करने जा रहा हूँ तो क्या होता है, पब्लिकली बताने से एक, एक मॉरल सपोर्ट मिलता है कि जो आप करने जा रहे हो, एक, एक मॉरल वर्क करने जा रहा है एक बंदा, तो जब बहुत लोगों को पता लगता है कि ऐसा कुछ होने जा रहा है तो बहुत लोगों की एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी काम करने लगती है। और मैं चाहता हूं कि जो काम मुझे, जिस काम में एक साल लगे, आपकी पॉजिटिव एनर्जी के साथ मैं वो काम छह महीने में कर लूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि वो चीज जल्द से जल्द आए। वो मेरा सपना है और बस उसके बाद मैं शांति से बैठूंगा। तो रिटायरमेंट मैं आराम करने के लिए नहीं ले रहा हूं, आराम करने के लिए बिल्कुल नहीं ले रहा हूं, है ना। Okay, thank you so much for loving us so much. Twinkle, Kailash, Mohit, Smart, NEET, Archit, Vinita, Vivek, Chinmaya, Chinmay Gupta, Aditya, Varun, Deepa, Alok, Sunidhi, Deepanshi, thank you so much for coming guys. And finally मैं आप लोगों से फिर से लास्ट बार ये प्यार से कहना चाहता हूं और दिल से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आपका प्यार आपके A2 Sir की ये पहली बुक पे ज़रूर दिखाएं। इसे अमेजॉन पे बेस्ट सेलिंग बुक बनाएं ताकि ये बुक सभी बच्चों के हाथ में पहुंचे। और it's not about A two as well, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ ए टू के, A2 Sir के लिए है। ये बुक इतने काम की है कि शायद आपको अब केमिस्ट्री में कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको आपकी एनसीईआरटी की बुक उठाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें सारे की पॉइंट्स हैं। आपको किसी टॉपर की टॉक सुननी नहीं पड़ेगी क्योंकि इसमें टॉपर्स के की पॉइंट्स हैं। रिड्यूस सिलेबस के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा, वो भी है। डिलीटेड सिलेबस कहीं जाना नहीं पड़ेगा, वो भी है। सैंपल पेपर्स के लिए कहीं नहीं जाना पड़ेगा, वो भी है। और आपके असेसमेंट के लिए एक्स्ट्रा पेपर भी दिए हुए हैं। वो सब चीजें हैं इसके अंदर, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं। और ऑथेंटिकेशन के लिए जैसे ही आप बुक खोलेंगे अंदर आपको मेरा इंस्टाग्राम का बार कोड दिख जाएगा, उसको स्कैन करेंगे तो आप सीधे इंस्टाग्राम पे पहुंच जाएंगे। तो अभी ऑथेंटिकेशन के लिए अरविंद सर की जो बुक है वो इस तरह से दिखती है, आप ध्यान से देखिएगा और वो आपको दिख भी जाएगी। अग्रवाल पब्लिकेशन की ये बुक है, अग्रवाल ग्रुप ऑफ पब्लिकेशन। और ये बुक आपको एजुकार्ट पे मिल जाएगा, इसके अलावा फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा और अमेजॉन पे भी मिल जाएगा। अमेजॉन की जो लिंक है वो ऑलरेडी, अमेजॉन का लिंक मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, आप A2 Motivation पे जाइए। अभी मैं इसमें इसलिए नहीं दिया क्योंकि ये सरप्राइज था, तो मैंने सोचा अगर सरप्राइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रिवील हो जाएगा तो आप लोगों के लिए सरप्राइज नहीं रहेगा, तो इसलिए हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं दिया। तो यही चीज A2 Motivation में अभी मैंने एक वीडियो रिलीज किया है, उसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक गिवन है, फटाफट से उस पर क्लिक करो और इस बुक को यस अमेजॉन पे बेस्ट सेलिंग बुक बनाओ, ये मैं चाहता हूं। और अमेजॉन ऑथेंटिकेटेड है, आपको सबको पता है, तो ये बुक आपको एक्चुअली अमेजॉन से मिलेगा। सो आप उसको ऑर्डर कर सकते हैं, अपने घर पे मंगवाइए, उसके बाद एक प्यारा सा याद भरा, मेमोरी भरा एक सेल्फी लीजिए, उसको मेरे साथ शेयर करिए और यूट्यूब पे इसके छोटे-छोटे वीडियोस डालिए। और जो मुझे बताना मत भूलिएगा, मुझे मेल कर दीजिएगा। और बस उसके बाद मैं खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे आपके कमेंट्स, आपकी फोटोज, आपके वीडियोस मैं खुद प्रमोट करूंगा।
बस ये जो सपना है उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। Thank you so much for loving me, for supporting me and for everything. I have no words. Thank you so much. और ये आपके लिए। ओके, सो आज के सेशन को फिनिश करते हैं। आई होप कि आप लोगों को मेरा सरप्राइज और मेरे जाने का रीजन सब समझ आया होगा। So thank you so much from the bottom of my heart. जाते जाते मैं आप लोगों को वेदांतु के लिए भी इंस्पायर करना चाहता हूं। बच्चों, वेदांतु दे रहा है आपको वोट देने का मौका, सिर्फ चार ही दिन बचे। वोट क्या है? वेदांतु ऑनलाइन टैलेंट एग्जाम, जिसमें आप कम बैक कर सकते हो। 28 मार्च, 4 अप्रैल, 11 अप्रैल, 18 अप्रैल, चार दिन आपको एग्जाम देने के लिए मिल रहा है। जब आप ये वोट का एग्जाम दोगे तो पूरे इंडिया में आपकी ऑल इंडिया रैंक निकलेगी। इनफैक्ट आपको 500 करोड़ रुपीस के गारंटेड स्कॉलरशिप मिल रही है। वेदांतु में आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। एक करोड़ रुपीस तक के पर डे आप लोगों को एक्साइटिंग प्राइजेस दिए जा रहे हैं। और जो इसको जीतेगा वोट को, वोट के इस इवेंट को, उसे वेदांतु का एक दिन का सीईओ बनने का मौका मिलेगा और साथ ही साथ नासा की ट्रिप भी मिल सकती है। ओ my God, आपकी जगह मैं होता तो डेफिनेटली इसके लिए जाता। एंड आप बहुत सारे डेली प्राइजेस जीत सकते हो, दैट्स रियली अमेजिंग। एंड उसके लिए क्या करना है आपको, ऐप को डाउनलोड कर लो वेदांतु की, वहां पे आप रजिस्टर कर सकते हो, या फिर आपको मैं लिंक देता हूं, उसके थ्रू आप अपने आप को रजिस्टर करो, वोटर आईडी जनरेट करो, दैट्स एब्सोल्युटली फ्री, जिसका कोई चार्ज नहीं है। और इसके लिए आपको ऐप डाउनलोड कर लो या फिर V D N T dot I N slash V D N T NEET, ये हमारी वी नीट, ये हमारा लिंक है जिस पे जाके अपने आप को आप रजिस्टर कर सकते हो। इलेवेंथ क्लास में हो तो पीसीबी में आपको 90 क्वेश्चंस मिलेंगे और पैटर्न वही है जो आप लोग हमेशा करते आए हो, प्लस फोर एंड माइनस वन वाला, और 90 मिनट्स मिलेंगे। और अगर आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो तो आपको 180 क्वेश्चन मिलेंगे और उसको सोल्व करने के लिए 180 मिनट मिलेंगे। एंड फाइनली अगर आप ऐप में अपने आप को रजिस्टर करते हो तो बहुत सारी चीजें आप लोगों को देख रहे हो और सुनने को मिलेंगी, मतलब बहुत मजा आएगा। अलग अलग ग्रुप्स बने हुए हैं, स्क्वाड्स बने हुए हैं। एंड फाइनली जाते जाते मैं आप लोगों से कहूंगा, अगर आप नीट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो नीट तक तो मैं अपनी एक और बुक वी हैव ट्राइड, मैं अभी काम कर रहे हैं हम लोग उसके ऊपर, जल्दी फिनिश करेंगे और आप लोगों के लिए वो भी रख देंगे हम लोग। एंड फाइनली नीट 2021 का क्रैश कोर्स 10,000 रुपीस का, बट अभी ये 6,000 रुपीस का ये लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, ए ए नीट कूपन कोड है और इसके थ्रू आप 40% डिस्काउंट ले सकते हो। एंड उसमें क्या मिलेगा आपको, पूरा नीट का सिलेबस 120 सेशंस में खत्म हो जाएगा, सुबह से रात तक डाउट सॉल्विंग सेशंस है, टेस्ट सीरीज फ्री है और टिप्स एंड ट्रिक्स बताई जाती हैं, टू वे इंटरेक्शन, आप टीचर से बात भी कर सकते हो और आप कोई बैच भी जो आपकी मर्जी हो बैच ज्वाइन कर सकते हो। ट्वेंटी सेकंड ऑफ मार्च का बैच शुरू हो चुका है, वो ज्वाइन कर सकते हो। फिफ्थ ऑफ अप्रैल का बैच है, वो ज्वाइन कर सकते हो। ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल का बैच है, वो भी ज्वाइन कर सकते हो।
ठीक है। और फाइनली हमारी ऐप को डाउनलोड करना मत भूलेगा, वेदांतु की प्यारी ऐप जिसको यूजर चॉइस 2019 अवार्ड मिला है। और ये वो बच्चे हैं जिनके वेदांतु के बैचेस ज्वाइन करने के बाद सिलेक्शन हुआ है। अगर आप लोग भी बैचेस को ज्वाइन करते हैं तो डेफिनेटली आप लोग की फोटोज भी यहां पर हो सकती है अगले साल। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलेगा, यहीं पे आप लोगों को पीडीएफ मिलेगा और लिंक भी मिल जाएगा बुक का। And finally subscribe the channel, क्योंकि वेदांतु की फैमिली है ये और हम लोग ए टू के लॉयंस है, तो फैमिली का हिस्सा होना तो बनता है। Thank you so much for loving me, for supporting me and बस याद रखिएगा, ये है आपके A2 Sir की बुक और इस पल को आपको यादगार बनाना है। To buy this, take a selfie and share with me. Thank you so much for your love and support. बहुत बहुत शुक्रिया दिल से, धन्यवाद।